आज के सेसन में हम लोग बात करेंगे एक important moment के बारे में जिसका नाम है existentialism अगर इसके provenance की बात करें तो ये 19th और 20th century से belong करता है ये एक philosophical और cultural development है इसके अलाबा अगर हम इसकी बात करें तो इसका major focus जो होता है वो एक व्यक्ति के या individual human existence को relate करता है उसकी freedom और choice को भी relate करता है इसका major focus जो रहा ये कहता है कि people are responsible for creating meaning in a world where life has no inherent purpose यानि life का कोई inherent purpose नहीं है but we human create a specialized meaning अगर इसके major thinkers की बात हम लोग करें तो इसमें आते हैं जीन पॉल साटे, फेडरिक नीसो, सौरेन किर्कगार्ड, अलबर्ट कैमस और सीमोन डेबूवा और मार्टिन हेस्गियर ऐसे ही important facts आपको जानने है और अपने literature facts को मजबूत करना है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं